बार दोस्तों स्वागत है आप सबका LK All In One चैनल में दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपके सब बात करने जा रही हूँ दो मुहे बालों के बारे में जी यहां दोस्तों बहुत ही समस्या है ये दो मुहे बालों की कई लोग बार बार जो है ट्रिमिंग कराते है नेचे से बाल कटवाते है कि हमारे बाल दो मुहे है पर दोस्तों मैं आपको बता दू अगर आप मेरा ये वीडियो देखेंगे तो आप अपने बाल कटवाएंगे नहीं दो मुहे बालों को आप कटवाएंगे नहीं अगर आप जानना चाहते हैं तो अगर आप जानना चाहते हैं क्या है इस रेमेडी में क्या क्या चीज़े आपको चाहिए मेरे साथ चुटे रहे हैं मेरा वीडियो जो है वो लास तक देखते रहिए एक ज़रूरी बात और दोस्तों जिन लोगों ने यह वी तक LK All In One चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए साथ में लगे बैल आइकन को तबाहना मत भूलिएगा कि यूट्यूब पर मेरा जो भी नया वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंट मिल जाएगा और जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है उनका बहुत-बहुत शुक्रिया, बहुत-बहुत धरन्यवाद दोस्तों इस पैक के लिए आपको चाहिए एक अंडा जैतून का तेल और एक चमच शहद अब आपने ये पैक बनाना कैसे है सबसे पहले बरतन में एक अंडे की जर्दी, धाई चमच जैतून का तेल, एक चमच शहद डालीजिए इन्हें अच्छे से मिला लीजिए, अच्छे से मिक्स कर लीजिए, एक गाड़ा और स्मूध पेस्ट आपका तैयार हो जाएगा अब इस पेस्ट को आपने अपने बालों पर लगाना है, इसे बालों की जड़ों से लगाते हुए छोर तक जाना है जब आपके सारे बालों पर ये पेस्ट लग जाए, तो बहतर होगा कि आप अपने सर को शावर कैप से ढख ले इस बेस्ट को आपने अपने बालों पर एक गंटे के लिए लगा रहने देना है उसके बाद किसी भी केमिकल रोई चैंपू से किसी भी हरबल चैंपू से अपने अपने बाल जो है वो धो लेने है दोस्तों इसमें मैंने आपको बताया कि आपको एक अंडा चाहिए जतून का तेल चाहिए और शेहद चाहिए अगर आपके पास जतून का तेल नहीं उपलब्द है तो दूसरा उसका ये है कि आप जतून के तेल की जगए नारियल के तेल का इस्तिमाल कर सकते हैं उसमें एक अंडा, नारियल का तेल और एक चमच शहद उसी तरह से आपने इसको मिक्स करना है, बनाना है इसको अपने बालों पर लगाना है, लगाने के बाद एक गंटा लगा रहने देना और किसी भी हर्बल शैंपू से अपने बाल धो लेनी है दोस्तों यह जो नुसका है अपने एक बार अपनाईए, एक बार हफते में इसको करके देखिए आप देखेंगे कि आपके जो दो मुहे बाल हैं वो बिलकुल ठीक हो जाएंगे, दो मुहे बाल आपके जो है वो गाइब हो जाएंगे